बाविस मार्च को दुनिया भर में विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाता है और जल ही जीवन है और पाने की बरबादी को रोकने पर दोर दिया चाता है वही मदर प्रदेश में रिलाइंस फाउंडेशन का भागी रत ही प्रयास देखने को मिल रहा है यहां क्रशी समुदायों में जल प्रबंदन और शासन सुविधा प्रदान करने में रिलाइंस फाउंडेशन ने साहिता की है आप तक साथ जिलों में समुदायों के जीवन को बहतर बनाने में एहम भूमेकार न भाई है मादरप्रदेश में साल 2011 से शुरू हुई रिलाइंस फाउंडेशन के वाटर इंटरवेशन कारिक्रम ने राज में जल संचियन शिरमता को लगभग 400 लाग क्यूबिक मीटर और 770 गावों में पेजल पहुचाने की सुविधा में सुधार किया है हर गाव में रिलाइंस फाउंडेशन ने समुधायों को एक सामानी संसाधन प्रभंदन योजना विक्सित करने के लिए अतिहासिक प्रुत्साहत और इसमें जल प्रभंदन शामिल करने के लिए कहा है फिर वाटर हार्वेस्टिंग इंटर्वेशन और समुधाय की भूमी विकास योजना बनाई है सिवनी जिला इन में से एक है जहां रिलाइंस फाउंडेशन का काम एक दश्रक से अधिक समय तक लगभग दोसों गावों के लिए बड़ा बतलाव ला चुका है हरहरपूर और कटंगी सिवनी जिले मुख्याले से लगभग 16 किलोमेटर दूर दो जुड़े हुए गाव है जब से रिलाइंस फाउंडेशन इन गावों में काम करने लगा है तब से इन गावों में दोसों परिवार अपने क्रिशी आधरित आजिविका और पेजल स्तिती में सुधार हुआ है